आज हम आए हैं कापा बस्ती राइपुर में जहां पे हम जंता की राय जानेंगे और जानेंगे कि वो कितने एक्साइटेड हैं चुनाओं को लेकर 15 साल से रमन के सरकार है तो आपमनला का का फाइदा होई अब तक कुछ नहीं होई बहेंजी का फाइदा हुः जीता है जीता वा था कोई कुछ नहीं कर था Το कि पंजाच हाप अगर आथे सरकार तो काका उमीद कर थो आपमन। पंजाच हाप को सपोर्ट कर रहे हैं अब हुआ तो हाराच जा थे अब देखो यह सालो कर किसमत लहरावा थे ते वीजेपी कतका सारा योजना निकाले है स्मार्ट कार्ट बनवाए हैं राशन के दाम लगां करते हैं एक दो रुपए मत चावल मिला थे कुछ हमन मन के तरा सने नहीं हम लग बनाग देश नहीं है बना के मिलेच नहीं है राशन अभी तक मिलेच नहीं है अब कोई फायदा नहीं है नहीं हमरे मन के तरवीस आला लड़का वह मनलाह नहीं बना अबना इससे के दी को मनलाग मन पनावे नहीं करी तौक मला कोई फायदा नहीं नहीं हमारे खेhtaohon परहा उंकर मन के बनाते हैं एक रूप्य खिलों सब लेगे चामाल खिलावा थे हमार कुछ नहीं है तो हमर मन के जो चामाल लातां थे ज़्यादा रेट लगावा थे हर चीज के रेट लेन देवा थे घषी जीती ही एडार पैसा खर्चा करा तो अडार नुकरी वाला मन के लूटा थे पैसा भें तो सबस्क्राइब करें थे बहुत कुछ अधिकार रहे हैं और क्या बुलते हैं सब चीज़ देने की विएक करें अच्छा आपको हमेशा सपोट करें नहीं बहुत बहुत चीज़ उस सपोर्ट करें वोट डालने जाओंगे ना हां जाएंगे तो किसको डालने वाले पंजक पी की सरकार पर यहां कोई विकास नहीं हुआ है यहां कांगरेस के जो विधायक है उन्होंने विकास करवाया है और यहां जंता उन्से बहुत है आने वाले समय में हम कांग्रेस का सरकार ही बनाना चाहते हैं में जो जनता की requirement होती है खाने को लेकर राशन को लेकर लेकिन भाजपा सरकार ने वह सारी चीजे लिए एक दो रुपए में चावल दे रहे हैं शक्कर दे रहे हैं तो उससे कोई फाइदा नहीं हुआ सब्सक्राइब कर रहे हैं तो यह अंदोलन को लेकर कांग्रेस पार्टी चर रहे हैं तो हम उसी के साथ आप कोई वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शियर कीजिए और लेटिस नोटिफिकेशन और वीडियो के लिए बैर आइकन दबाना मत भूलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सब को मेरा नमस्कार थैंक यू